जय श्री कृष्ण, राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। एक दोस्तों दुर्लभ महाशुभ संयोग इस दिन यानी 9 फरवरी को मौनी अमावस्या के दिन चुपचाप एक मुट्ठी नमक फेंक दे। यहां एक महीने में हो जाओगे करोड़पति मालामाल। जी हां दोस्तों, गरीबी दरिद्रता हो जाएगी दूर, मां लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगे आपके घर, आपके घर में सदैव भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार। यूं कहे कि आपकी 7 पुश्ते तक करेंगी रुपयों पैसों पर राज। हां दोस्तों, 7 पीढ़ियों तक बैंक बैलेंस बढ़ता चला जाएगा। सभी दुख दर्द संकट कष्ट दूर हो जाएंगे और सभी सुख आपके पास आ जाएंगे, सभी सुख आपके कदम चूमे। यदि आप एक मुट्ठी नमक 9 फरवरी यानी कि मौनी अमावस्या के दिन चुपचाप यहां फेंक देते हैं, एक महीने में करोड़पति मालामाल बन जाओगे आप। क्योंकि इस बार जो मौनी अमावस्या है बहुत ही दुर्लभ संयोग में है, शुक्रवार के दिन पड़ रही है, जो कि साक्षात माता लक्ष्मी का दिन है। तो समझ लेना, नमक से जुड़े यदि आप इन उपायों को इस दिन यानी मौनी अमावस्या के दिन करते हो तो इन नमक के उपायों को करने से आपको 100% लाभ मिलेगा। आपको बता दें, धन से मालामाल बन जाओगे, गरीबी का निशान खत्म हो जाएगा, आपको अपार धन सुख संपत्ति की प्राप्ति होगी, छप्पर फाड़ धन की वर्षा होगी। यूं कहे तो दोस्तों, नमक से जुड़े कौन कौन से उपाय हैं जो कि आपको 9 फरवरी शुक्रवार के दिन यानी मौनी अमावस्या के दिन जरूर करने हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको वही बताएंगे। वीडियो को मिस मत कर देना। यदि आप धन की प्राप्ति चाहते हैं, अपार धन आपके पास हो, धन सुख संपत्ति का वास हो, माता लक्ष्मी आपके घर में वास करें, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको नमक से जुड़े ऐसे उपाय बताएंगे जिन उपाय को करने से आपको पितरों की भी कृपा प्राप्त हो जाएगी। ये समझ ले, माता लक्ष्मी धन की वर्षा तो करेंगी ही करेंगी, साथ ही साथ आपके पितरों की भी कृपा आपके ऊपर बरसेगी। तो वीडियो को पूरा देखना बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभकारी वीडियो है। जी दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक करना और कमेंट्स बॉक्स में सच्चे दिल से जय महालक्ष्मी अवश्य लिखना। जैसे माता लक्ष्मी आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों में, ताकि और लोग भी इस वीडियो के माध्यम से लाभ प्राप्त कर सक। दोस्तों, हिंदू धर्म में माघ महीने के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को माघ अमावस्या या मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। माघ अमावस्या के दिन स्नान दान के कार्यों का बड़ा महत्व है। इस साल 9 फरवरी 2024 दिन शुक्रवार को मौनी अमावस्या मनाई जाएगी। मौनी अमावस्या के दिन मौन व्रत भी रखा जाता है। माघ अमावस्या के दिन सुबह पवित्र नदी में स्नान किया जाता है। इसके बाद दान पुण्य के कार्य किए जाते हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से घर के पितृ प्रसन्न होते हैं, जिससे घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। आपको बता दें, मौनी अमावस्या का पावन पर्व स्नान और दान के लिए अति शुभ मंगलकारी माना जाता है।
मौनी अमावस्या के अवसर पर पितरों के लिए तर्पण, पिंड दान, दान श्राद्ध आदि करना भी अच्छा होता है। ऐसा करने से नाराज पितृ भी प्रसन्न होते हैं और साथ ही साथ जिससे पितृ दोष तक भी दूर हो जाते हैं, समस्त पितृ दोषों से छुटकारा मिल जाता है। आपको बता दें, पितृ प्रसन्न होकर आपको वंश वृद्धि का आशीष देते हैं, धन सुख संपत्ति का वास होता है। आपके घर में यदि पितृ प्रसन्न तो आपके जीवन में सब मंगल ही मंगल, सब कुछ अच्छा होगा। तो इसलिए अपने पितरों के निमित्त अन्न धन वस्त्र अमावस्या तिथि पर जरूर दान करें। किसी भी अमावस्या पर आपको बता दें बहुत ही शुभ मंगलकारी माना जाता है। मौनी अमावस्या के दिन आपको स्नान के तुरंत बाद पितरों के लिए तर्पण जरूर करना चाहिए। आपको बता दें, इस दिन पवित्र नदियां सरोवर में स्नान करने का बड़ा महत्व अधिक होता है। यदि आप किसी पवित्र नदी में स्नान करने जाना संभव ना हो सके तो दोस्तों आपको घर पर ही नहाने वाले पानी में गंगा जल की कुछ बूंदें डाल लेनी है और स्नान करना है। और स्नान करते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें, स्मरण करें। ऐसा करने से आपको पवित्र नदी में स्नान के बराबर का फल प्राप्त होगा। स्नान के बाद घर के मंदिर में आपको दीपक प्रज्वलित करना है और इसके बाद आपको भगवान सूर्यदेव का स्मरण करते हुए भगवान सूर्यदेव को अर्घ्य भी देना है। भगवान सूर्यदेव को अर्घ्य देकर अगर आप इस दिन उपवास रख सकते हैं तो दोस्तों इस दिन आपको उपवास भी रखना चाहिए। इस दिन पितृ से संबंधित कार्य करने चाहिए। पितरों के निमित्त तर्पण और दान करना चाहिए। अन्न धन वस्त्र जो भी बने दान करें। इस पवित्र दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान जरूर करें। इस पावन दिन यानी मौनी अमावस्या के दिन आपको भगवान विष्णु जी का पूजन करना चाहिए, विशेष महत्व है। साथ ही साथ इस दिन विधि विधान से भगवान शिव शंकर की भी पूजा करनी चाहिए। और दोस्तों साथ ही साथ भगवान शनिदेव का भी पूजन आपको अमावस्या तिथि पर जरूर करना चाहिए। और दोस्तों एक उपाय तो आप जरूर करें, कौन सा बहुत ध्यान से सुनना। इस उपाय को करने से पितृ भी प्रसन्न होते हैं, समस्त दोष दूर हो जाते हैं और आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं रहती। इस उपाय को जरूर कर लेना। ध्यान से सुने, एक आटे का चौमुखी दीपक आपको बनाना है और मौनी अमावस्या की शाम के समय इसे पीपल के नीचे सरसों का तेल डालकर लाल वाली कलावे की बाती लगाकर जलाना है और पीपल के वृक्ष की जड़ के समीप इसे रखकर जलाएं, सरसों के तेल से लाल वाले कलावे की बाती लगाकर। और इसके बाद 21 बार पीपल के पेड़ की आपको परिक्रमा कर लेनी है। मन में पितरों को स्मरण करना है, क्षमा याचना मांगनी है, भगवान शनिदेव के मंत्रों का स्मरण करना है।
भगवान विष्णु जी का स्मरण करना है, भगवान शिव शंभू का स्मरण करना है और सभी मनोकामनाएं मांगकर अपनी क्षमा याचना कहकर वहां से तुरंत घर लौट आए। दोस्तों समझ लेना, इस उपाय को करने से समस्त दोष दूर हो जाते हैं, समस्त देवी देवताओं की कृपा आपको प्राप्त होती है, पितरों की कृपा प्राप्त होती है। तो इस उपाय को तो आपको जरूर करना है, आपके जीवन में सब मंगल ही मंगल होगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं नमक से जुड़े कौन कौन से उपाय हैं जो कि आपको मौनी अमावस्या के दिन जरूर करने हैं, जिन उपाय को करने से आपको 100% लाभ मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। नमक का इस्तेमाल हम खाने पीने की चीजों में करते हैं। जरा सा नमक खाने में कम ज्यादा हो जाए तो खाने का टेस्ट बिगड़ जाता है। कहने का मतलब है कि नमक का हमारे खान पान में बहुत महत्व होता है। क्या आप जानते हैं कि साधारण सा दिखने वाला यह नमक हेल्थ के साथ साथ आपकी किस्मत के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। नमक को तंत्र एवं वास्तुशास्त्र में भी विशेष प्रयोग में लिया जाता है। खान पान का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ खुद को बुरी नजर से बचाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। हमारे तंत्र शास्त्र में नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक से जुड़े कई ऐसे वास्तु उपाय किए जाते हैं जिन्हें करते ही आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाती हैं और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होती हैं। जहां दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको नमक के कुछ ऐसे उपाय और टोटकों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी सभी समस्याओं का समाधान कर सकती है। हाँ दोस्तों, नमक का इस्तेमाल कई तंत्र और मंत्र के टोने टोटके में भी किया जाता है। तंत्र शास्त्र में कहा गया है कि नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर सकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करता है। कुछ लोग तो वशीकरण के लिए भी नमक का बहुत उपयोग करते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि नमक चार तरह का होता है: आयोडीन, काला नमक, डली या साबुत नमक और सहदा नमक। तंत्र मंत्र में घर की परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए काला नमक या सैदा नमक का यूज किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नमक को कभी भी किसी व्यक्ति को अपने सीधे हाथ से नहीं देना चाहिए। कहते हैं कि सीधे हाथ से नमक देने से इंसान से आपकी लड़ाई हो सकती है। तंत्र शास्त्र के अनुसार अगर नमक को सही तंत्र मंत्र के साथ प्रयोग किया जाए तो आपको रातों रात अमीर भी बना सकता है, आप धन से मालामाल भी बन सकते हैं। जहां दोस्तों पोंछा लगाते समय मिलाए नमक दूर होगी धन की कमी। हां दोस्तों, आप जब भी अपने घर में पोंछा लगाएं तो उसमें कुछ नमक जरूर मिला दें। ऐसा करने से आपके जीवन की जो भी परेशानियां हैं खत्म हो जाएंगी। कम से कम आप हफ्ते में 2 बार तो ऐसा जरूर करें।
कहते हैं कि घर में नमक वाला पोंछा लगाने से शीघ्र ही धन की प्राप्ति होती है। यह नमक पूरे घर को पॉजिटिव ऊर्जा से भर देता है और घर में जो भी नेगेटिव ऊर्जा है वह बाहर निकल जाती है। इसलिए आप घर की तरक्की के लिए नमक के पोछे को जरूर लगाएं और साथ ही साथ नमक को कांच की प्याली में भरकर शौचालय या फिर स्नान घर में जरूर रखें, जहां दोस्तों नमक और कांच दोनों को ही राहु का कारक माना जाता है। इसीलिए यदि आप नमक को कांच की प्याली में भरकर शौचालय या फिर स्नान घर में रखेंगे तो वहां से नेगेटिव एनर्जी का नाश होता है। इसके अलावा इस उपाय से वहां मौजूद सूक्ष्म कीटाणु भी नष्ट होते हैं। इसलिए आप अपने घर के शौचालय या फिर स्नान घर में एक कांच की कटोरी में नमक जरूर रखें। तंत्र शास्त्र में एक और प्रयोग बताया गया है कि नमक को कांच की प्याली में भरकर उसके अंदर 4-5 अगर आप लौंग डाल दें, ऐसा करने से घर में धन की बरकत होती है और मां लक्ष्मी का आगमन होता है। घर में सदैव सकारात्मक ऊर्जा का वास रहता है। साथ ही साथ नमक वाले पानी से बच्चे को लाएं। हाँ दोस्तों, यदि हफ्ते में आप एक बार बच्चों को चुटकी भर नमक डालकर पानी से स्नान कराएंगे तो बच्चों को बुरी नजर नहीं लगेगी। साइंटिफिक रीजन भी है कि ऐसा करने से उन्हें एलर्जी से भी संबंधित कोई बीमारी नहीं होगी। साथ ही साथ यदि आपके घर में हमेशा कलह क्लेश रहता है तो नमक का यह प्रयोग जरूर करें। या दोस्तों, पति पत्नी में झगड़ा होता हो या फिर घर में तनाव के हालात रहते हो, घर में हमेशा वाद विवाद रहता हो, तो इसे दूर करने के लिए आप कांच की कटोरी या फिर कांच के गिलास में सादा नमक डालकर बेडरूम, ड्राइंग रूम या फिर आप घर के किसी भी कोने में रख सकते हैं। नमक नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेगा और घर में हालात धीरे धीरे सुधर जाएंगे और आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा। और साथ ही साथ यदि आपके घर में कोई बीमार रहता हो तो आप नमक का यह प्रयोग जरूर करें। अगर कोई लंबी बीमारी से ग्रस्त है तो उसके सिर ने आप कांच के बर्तन में नमक रख दें। एक हफ्ते बाद उस नमक को बदलकर दोबारा नमक रखें। धीरे धीरे उसकी सेहत में सुधार होने लगेगा। साथ ही साथ नमक का यह महत्वपूर्ण उपाय हम आपको बता देते हैं, जिन लोगों को नौकरी नहीं मिल रही या फिर बिजनेस में घाटा हो रहा है तो उनके लिए शास्त्र में यह उपाय बताया गया है। इसके लिए आपको अपने हाथ में पिसा हुआ नमक लेकर उसे सिर पर से 3 बार घुमा लेना है। फिर आप इस नमक को दरवाजे के बाहर फेंक दें। ऐसा लगातार 3 दिन करें। यदि इससे भी आपको लाभ ना मिले तो नमक को सिर पे से 3 बार उतारकर शौचालय में डालकर आपको फ्लैश कर दें।
इससे निश्चित ही आपको जल्दी भी फायदा मिलेगा। साथ ही साथ jyotish Shastra के अनुसार साबुत नमक या डली वाला नमक को लाल कपड़े में बांधकर अपने घर के मुख्य द्वार पर बांध दें। इसे आप अपने कार्य क्षेत्र में भी मुख्य द्वार पर भी टांग सकते हैं। इससे नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। साथ ही डल्ली वाले नमक को लाल रंग के कपड़े में बांधकर तिजोरी में भी रख सकते हैं। ऐसा करने से मंदी खत्म हो जाएगी और आपको धन लाभ के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। साथ ही साथ शास्त्रों में राहु केतु को छाया ग्रह माना गया है। वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक व कांच दोनों का ही संबंध राहु और नकारात्मक ऊर्जा का संबंध केतु से है। ऐसे में सिर्फ कांच की एक कटोरी में नमक भरकर बाथरूम में रख दें। ऐसा करने से राहु व केतु के अशुभ प्रभावों से मुक्ति मिलती है और सकारात्मक ऊर्जा घर में बनी रहती है, जिससे घर परिवार में सुख समृद्धि होती है। परंतु ध्यान रखें कि नमक को हर 15 दिन के बाद आप जरूर बदले और साथ ही साथ भोजन करते समय आपको दाल या सब्जी में यदि नमक या मिर्च कम लगे तो ऊपर से आप उसमें नमक और मिर्च ना डालें। ऐसे में आप काला नमक या काली मिर्च का ही प्रयोग करें। ऐसा करने से शनिचंद्र और मंगल का दुष्प्रभाव भी नहीं होगा। साथ ही साथ यदि आप पैसों की किल्लत से जूझ रहे हैं, पैसों की किल्लत आपको परेशान कर रही है, तो आप क्या करें? कांच के गिलास में सहदा नमक और 2 लौंग डालकर, जिसे आप अपनी तिजोरी या फिर अलमीरा या फिर अपने घर के जो किचन है वहां पर रख सकते हैं, किसी भी कोने में। हाँ दोस्तों, ऐसा करने से नेगेटिव एनर्जी खत्म होगी और पॉजिटिव एनर्जी घर में प्रवेश करेगी और आपको ऐसा करने से आपके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं रहेगी और मां लक्ष्मी का सदैव आपके ऊपर आशीर्वाद बना रहेगा। और साथ ही साथ यदि आपको विरोधियों से बचना है तो नमक का यह प्रयोग करें। जहां दोस्तों कार्यस्थल पर कई बार कुछ सहकर्मी हमारे विरोधी हो जाते हैं, ऐसे में ना चाहते हुए भी कार्यस्थल में हमारे काम में बाधाएं आती हैं और हम जो काम अच्छे से संपन्न करना चाहते हैं वह नहीं कर पाते। जाहिर है यदि आपके मन में ईर्ष्या और दोष की भावना नहीं है तो आप अपने व्यवहार से ही अपने विरोधियों को परास्त कर सकते हैं। मगर इतना करने से भी यदि आप अपने विरोधियों को अपना मित्र नहीं बना पा रहे तो आपको अपने पास एक डिब्बी में थोड़ा सा नमक डालकर जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से विरोधियों द्वारा आपके लिए फैलाई जा रही नकारात्मकता नष्ट हो जाती है। और साथ ही साथ यदि आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाना है तो नमक का यह प्रयोग जरूर करें। हाँ दोस्तों, अगर आप बहुत समय से आर्थिक परेशानियों का सामना कर रहे हैं और हर उपाय अपनाने के बावजूद भी आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा, तो आपको अपने घर की उत्तर पूर्व दिशा में पानी में नमक घोलकर रख देना है। जी हाँ दोस्तों, हर दिन आपको यह पानी बदलना है, ध्यान रखें।
जो भी आप पानी में नमक घोल कर रखें वह कांच की शीशी होनी चाहिए। ऐसा करने से आपको अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार महसूस होने लगेगा, आपको धन लाभ प्राप्ति के योग्य बनने लगेंगे। जहां दोस्तों साथ ही साथ धन की देवी मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए नमक का यह प्रयोग आप जरूर करें। हां दोस्तों, देवी धन की देवी मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप एक लाल कपड़े में सफेद नमक के कुछ टुकड़े रखकर उसे तिजोरी के अंदर रखें। नमक केवल पानी में ही नहीं बल्कि हल्की हवा में भी घुल जाता है। ऐसे में जब भी आपको महसूस हो कि लाल कपड़े में रखा हुआ नमक खत्म होने लगा है तो आप उसमें और नमक डाल दें। जहां दोस्तों आप लाल कपड़े में नमक बांधकर अपनी तिजोरी में रख सकते हैं या फिर थोड़ा सा नमक लाल कपड़े में बांधकर आप अपने पर्स में भी रख सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपको धन लाभ प्राप्ति के योग्य बनेंगे और धीरे धीरे आपके धन में वृद्धि होने लगेगी। किसी ना किसी माध्यम से आपको धन की प्राप्ति होने लगेगी। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको नमक से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण उपाय बताए हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, इन उपायों से सहमत है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा शेयर करें। चैनल शास्त्र।